जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने ही भाई के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे Srilanka women versus India women के बीच में खेला जाएगा तीसरा ओडीआई का मुकाबला। इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेके। आपको मैं वीडियो की स्टार्टिंग में ही बता दूं, अभी जो हम बात करेंगे वो अपना एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होंगे उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाला है। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा। इसी वीडियो के चले जाइएगा कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको दिखेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल से जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। अब आइए हम मैच को लेके बात करते हैं। तो यहाँ पे सीरीज ऑलरेडी डिसाइड है, इंडिया वुमेन जो है वो सीरीज को ऑलरेडी टू नील से विन कर चुकी है, तो ये चाहेंगे थ्री नील करना, लेकिन यहाँ पे इंडिया वुमेन की टीम कुछ एक्सपेरिमेंट भी करेंगी। अब क्या करेंगी वो तो लाइनअप के बाद ही मालूम चलेगा। श्रीलंका वुमेन को लेकर भी बात कर ले तो ये भी ऑलरेडी सीरीज हार चुकी है, तो इसके विपरीत ये भी अपने टीम में कुछ जो है वो उलटफेर कर सकती है। पिच रिपोर्ट को लेकर बात कर ले तो पिच जो है वो स्पिन को असिस्ट करने वाली है, लेकिन बात करेंगे रेणुका सिंह को लेकर तो वैसे वो स्पिन ट्रैक पे भी अच्छी खासी विकेट लेके निकल जा रही है। देखने वाली बात होती है कल वो फिर कैसा प्रदर्शन करती है। ओवरऑल अगर बात कर लेंगे तो पिच में यहाँ पे अगर इंडिया वुमेन पहले बल्लेबाजी करती है तो आप लोग बोर्ड पे देख सकते हो 250 के आसपास का टारगेट। अगर श्रीलंका वुमेन पहले बल्लेबाजी करती है तो आप लोग बोर्ड पर देखोगे 190 से लेकर 220 के आसपास का टारगेट। इस मैच में टॉस का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। टॉस के बाद आपको हमारी टीम में जरूर से बदलाव देखने को मिल सकते हैं, वो भी बंचेज में। आइए बात करते हैं दोनों टीम की जो है प्लेइंग इलेवन किस तरह का रह सकता है इस मैच में। यहाँ से श्रीलंकन वुमेन जो है वो यहाँ से चमारी अटापटू, नीलाक्षी डिसिल्वा और फिर रश्मि डिसिल्वा को फिर से बैक कर सकते हैं। कविशा दिलहारी, विगुणरत्ने, अमा कंचना, हनिसा हंसिमा करुणारत्ने, फिर कुलासेरिया हो सकता है कि टीम ड्रॉप करके यहाँ पे एस कुमारी को मौका दे दे, फिर हर्षिता माधवी दिख जाएंगे आपको। नीचे में हसीनी परेरा को टीम मौका दे सकती है फिर से, फिर ओसादी रणसिंह, इनोका रेनोवीरा आपको दिख जाएंगे और विकेट के पीछे अनुष्का संजीवनी दिखेंगी। इंडिया वुमेन की तरफ से बात कर लें तो हरमनप्रीत कौर, स्मृति मंधाना, शेफाली वर्मा किसी को भी रेस्ट दिया जा सकता है, याद रखिएगा। यस्तिका भाटिया दिख जाएंगी, फिर आपको दिख जाएंगे नीचे से दीप्ति शर्मा, पूनम यादव यहाँ पे आपको खेलती नजर आ सकती है, हो सकता है कल इनको मौका मिले। फिर ऐश्वर्या गायकवाड़, फिर दिख जाएंगी यहाँ पे ऋचा घोष, पूजा वस्त्रवकर, मेघना सिंह, रेणुका सिंह और यहाँ पे कल के मैच में शायद आपको जमीमा रॉड्रिगेज भी खेलती नजर आ जाए। आ, किसी एक प्लेयर को ये रेस्ट देके जमीमा को कल बैट बैक कर सकती है, वो फिर ऋचा घोष को भी रेस्ट दे या किसी और को रेस्ट दे। अगर इस सीरीज को लेके बात कर ले तो यहाँ पे जो है फर्स्ट ओडीआई में इंडिया वुमेन पहले, श्रीलंका वुमेन पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे एक सौ इकहत्तर खड़ा किए थे। हसीनी परेरा 37 हुआ किए थे, अटापटू दो रन, यहाँ पे हंसिमा करुणारत्ने जीरो, माधवी अट्ठाईस, कविशा दिलहारी जीरो, नीलाक्षी डी सिल्वा तैंतालीस रन, अनुष्का संजीवनी अठारह, रणसांगी आठ, रश्मि डी सिल्वा की थी यहाँ पे सात रन, फिर रणवेरा बारह और अचिनी कुलासूरिया जीरो की थी। गेंदबाजी में रेणुका सिंह को तीन विकेट मिला हुआ था, दीप्ति शर्मा तीन विकेट ली थी, गायकवाड़ एक विकेट ली थी, हरमनप्रीत कौर एक विकेट ली थी, वस्त्रवकर दो विकेट, हरलीन दियोल जीरो विकेट और शेफाली वर्मा भी जीरो विकेट लेके आगे बढ़ी थी।
बल्लेबाजी में बात कर लेंगे, शेफाली वर्मा थर्टी फाइव की थी, मंदना चार, यस्तिका भाटिया एक, कौर चौवालीस, हरलीन दियोल चौंतीस, दीप्ति शर्मा बाईस, ऋचा घोष छः और पूजा वस्त्रावकर इक्कीस रन की बैटिंग खेली थी। इधर श्रीलंका गेंदबाजी अटैक में ओसादी रणसिंघे ने आठ ओवर डाली थी, दो विकेट मिला था। इनोका रेनुवेरा को भी चार विकेट मिला हुआ था। कविशा दिलहारी सात में तैंतीस रन जीरो विकेट, रश्मि डिसिल्वा छह में तीस रन जीरो विकेट, अटापटू एक ओवर चार run zero wicket, Achini Kulasuriya छह ओवर चौंतीस run zero wicket. Death bowling को लेकर बात करें तो इधर से आपको दिख जाएगी इनोका रेनुवेरा और कविशा दिलहारी। कभी कभार आपको अटापटू भी एक आध ओवर डेथ में डालती नजर आ सकती है। इंडिया वुमेन की तरफ से बात कर ले दीप्ति शर्मा, गायकवाड़ और अगर टीम को जरूरत पड़ी तो पूजा वस्त्रावकर और रेणुका सिंह में से कोई एक डेथ में गेंदबाजी कर सकती है। सेकेंड ओडीआई को लेकर बात कर ले तो यहाँ पे श्रीलंका वुमेन पहले बल्लेबाजी करते हुए फिर से बोर्ड पे खड़ा किए थे 173 रन, जहाँ पर अटैक पर 227 किए थे। हसीनी परेरा जीरो, गुनारत्ने तीन और माधवी जीरो, अनुष्का संजीवनी पच्चीस रन, नीलाक्षी डिसिल्वा बत्तीस, कविशा दिलहारी पाँच, एमा कंचना फोर्टी सेवन, रणसंगे दस, रेणुवेरा छः और अचिनी कुलासेरिया जीरो की थी। गेंदबाजी में रेणुका सिंह, मेघना सिंह दोनों ने दस दस ओवर का कंप्लीट स्पेल डाली थी। दस ओवर अट्ठाईस रन चार विकेट, दस ओवर तैंतालीस रन दो विकेट। पूजा वस्त्रावकर चार ओवर पंद्रह रन जीरो विकेट। यहीं पे मैं कह रहा हूँ टॉस का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है। India women batting first, Pooja Vastrawkar आपके लिए मस्ट पिक हो जाएंगी। गायकवाड़ दस ओवर चौबीस रन जीरो विकेट। अगर इंडिया वुमेन सेकंड गेंदबाजी करती है आपके लिए कैप्टन वीसी की भी पिक बन सकती है गायकवाड़। फिर दीप्ति शर्मा दस ओवर तीस रन दो विकेट। फिर हरलीन दियोल दस तीन ओवर तेरह रन जीरो विकेट। हरमनप्रीत कौर तीन ओवर बारह रन जीरो विकेट। अब आइए कुछ बड़े स्टैट्स को हम लोग देखते हैं। बड़े स्टैट्स में हम सबसे पहले ध्यान देंगे श्रीलंका वुमेन ने लास्ट के पांच ओडीआई में से एक मैच विन किया, चार मैच लॉस किए हैं। इंडिया वुमेन लास्ट के पांच में से दो मैच लॉस किए हैं और तीन मैच विन किए हैं। यहाँ पे अगर हम बैटिंग में बात कर लेंगे, अटापटू ने लास्ट के दस ओडीआई मैच में तीन सौ उनतीस रन किए, बत्तीस पॉइंट नब्बे का बैटिंग एवरेज है, सत्तर का इनका स्ट्राइक रेट है। हर्षिता समर विक्रमा बोलो या फिर हर्षिता माधवी बोलो, लास्ट के नौ मैच तीन सौ तेरह रन, चौंतीस पॉइंट अठहत्तर का बैटिंग एवरेज और चौंसठ का इनका स्ट्राइक रेट है। स्मृति मंधाना दस मैच चार सौ छियानवे रन, पचपन का बैटिंग एवरेज, तिरासी का इनका बैटिंग स्ट्राइक रेट है। हरमनप्रीत कौर दस मैच चार सौ पच्चीस रन, तिरपन का बैटिंग एवरेज, नवासी का इनका बैटिंग स्ट्राइक रेट है। पहले बल्लेबाजी में आप कैप्टन वीसी भी इनको दे सकते हो और प्लस सेकंड अगर इनकी गेंदबाजी आती है तो स्पिनर के ऊपर आप ध्यान रखना, उसमें हरमनप्रीत कौर भी एक होंगी। और शादी रानी सिंह को लेकर बात कर ले गेंदबाजी में लास्ट के नौ मैच में से नौ विकेट लिए हैं, पाँच पॉइंट सैंतालीस की इकोनॉमी है, चालीस का इनका स्ट्राइक रेट है। इनोका रेनुवेरा आठ मैच छः विकेट, पाँच पॉइंट ग्यारह का इकोनॉमी है, सत्तर का इनका स्ट्राइक रेट है। राजेश्वरी गायकवाड़, बहुत सारे मुझे मेरे यूजर बोलते हैं कि राजा भाई आप राजेश्वरी गायकवाड़ को क्यों हमेशा बैक कर लेते हो। भाई देखो पचास मैच में अगर ये दस विकेट लेती है फिर भी मैं इक्यावनवें मैच में इनको लेकर जाऊंगा। मुझे पता है कंडीशन। हाँ ये मैच अगर विदेश में होता तो मैं एक मिनट के लिए सोचता भी कि इनके जगह पे किसी एक्स्ट्रा गेंदबाज जो फास्टर है उनको बैक करता हूँ, लेकिन श्रीलंकन कंडीशन में इनको भले ही विकेट ना मिल रहा हो लेकिन वे मेरे टीम में हमेशा रहेंगी। पूजा वस्त्रावकर नौ मैच बारह विकेट, चार पॉइंट सड़सठ का इकोनॉमी है, चौबीस का स्ट्राइक रेट है। गायकवाड़ के ऊपर ध्यान दीजिएगा, दस मैच चौदह विकेट है, तीन पॉइंट चौरानवे का इकोनॉमी है और इकतालीस का इनका स्ट्राइक रेट है। अगर लास्ट पांच बैटल को लेकर बात कर ले तो चार बैटल इंडिया वुमेन जीती है और एक बैटल जो है वहां पे श्रीलंका वुमेन जीती थी। अब आइए हम बात करते हैं और थोड़ा बहुत स्टेट्स पे।
वो जो रिस्ट स्टेट्स है वो आपके सामने होगा। यहाँ पे देखिएगा बैटिंग वाले सेक्शन में तो आपको दिख जाएंगे लास्ट के पांच ओडीआई के मैच में दीप्ति शर्मा ने कुछ ऐसी पॉइंट दिए जहाँ पे 74, 125, 139 पॉइंट्स है। रेणुका सिंह 140, 95, 62, 45 पॉइंट्स है। स्मृति मंधाना 117, 9, सतासी, सैंतीस, 15 पॉइंट है। आई रेणुवेरा 8, 140, 6, 18 पॉइंट है। शेफाली वर्मा पंचानवे, बावन, इकहत्तर पॉइंट है। नीलाक्षी डिसिल्वा उनचालीस, इक्यावन, अड़तीस, बाईस, चौबीस पॉइंट है। अनुष्का संजीवनी इकतीस, अड़तीस पॉइंट है। सामान्य अटापट्टू चौंतीस, छः, दो सौ सोलह, बीस, चौंतीस पॉइंट इनके पास है। ओडीआई की मैं बता रहा हूँ। हरमनप्रीत कौर चार, छियासी, एक सौ छियालीस, पैंतालीस, पचहत्तर, मेघना सिंह बासठ, चार, उनतीस, छियानवे और सादी राणा सांगे बारह, पचासी, पचहत्तर, छत्तीस, यस्तिका भाटिया चौंतीस, तैंतीस, छः, अड़सठ, पूजा वस्त्रावकर चार, पंचानवे, ग्यारह, छियानवे, एक सौ तीन, फिर हसीनी परेरा एक, बीस, अठारह, आठ, राजेश्वरी गायकवाड़ अठारह, इकतीस, बासठ, इक्यावन, चार, एच समर विक्रमा अड़तीस, छप्पन, एक उलासेरिया दस, सात, ऋचा घोष तीस, कविता दिलहारी दस, एक, तिहत्तर, चौहत्तर, साठ, एस मेघना अठासी, साठ, सत्रह इनके पास पॉइंट है। पूनम यादव लास्ट के पांच ओडीआई में जो पॉइंट दिए हैं इकतीस, तैंतीस, इकतीस, चौवालीस, चार, नीचे किसी ने कुछ खास किया नहीं है। अगर कोई अनएक्सपेक्टेड प्लेयर खेल जाती है तो उसको लेके मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। अगर पिच को लेके बात करें तो यहाँ पे तो ये बताया जा रहा है कि बेस्ट सूटेड प्रोफेसर्स, लेकिन मुझे लगता नहीं कि यहाँ पे जो है पेसर्स को ज़्यादा कुछ मदद मिलने वाला है। अब यहाँ पे अगर हम बात कर ले तो शेफाली वर्मा वर्मा ने जो है वो दो मैच में किए हुए हैं तिरपन रन पर मैच बेसिस पे रन किए हैं। फिर स्मृति मंधाना दो मैच में उनचास रन जो है पर मैच के बेसिस रन किए हैं, मतलब एवरेज आप मान के चल सकते हो। हेमा कंचना एक में सैंतालीस, नीलाक्षी डिसिल्वा दो मैच में सैंतीस पॉइंट पाँच के एवरेज से रन किए हैं, साठ का स्ट्राइक रेट है। हरमनप्रीत कौर दो मैच में बाईस के एवरेज से रन किए हैं, सत्तर का इनका स्ट्राइक रेट है। अनुष्का संजीवनी दो मैच में इक्कीस पॉइंट पाँच के एवरेज से रन किए हैं, छियालीस पॉइंट तिहत्तर का इनका स्ट्राइक रेट है। गेंदबाजी में रेणुका सिंह ने दो मैच में तीन पॉइंट पाँच विकेट के औसत से विकेट लिए हैं। फिर दीप्ति शर्मा जो है पर मैच में इनका जो है तीन पॉइंट पाँच विकेट है। दीप्ति शर्मा दो मैच में दो पॉइंट पाँच विकेट पर मैच में तीन की इकोनॉमी है। इनका रणवेरा दो मैच में दो विकेट के औसत से इन्होंने जो है वो पाँच का इकोनॉमी दिया हुआ है। फिर ओसादी रणसाएंगे दो मैच में जो है इन्होंने एक के औसत से पाँच पॉइंट अड़तीस की इकोनॉमी से स्पेल डाला है। मेघना सिंह दो मैच में एक पर, पर मैच में इन्होंने विकेट लिए, मतलब एक एक करके मान के चल सकते हो एवरेज है एक विकेट। फिर तीन पॉइंट छियासठ का इनका इकोनॉमी है। एवरेज टोटल जो है इनका स्कोर 173 है और फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है इनका 172 है। अब आइए हम बात करते हैं अपनी फैंटेसी टीम को लेके। विकेट कीपर सेक्शन में बात करें तो फिलहाल मैंने अपनी टीम में यस्तिका भाटिया को लिया हुआ है। अगर इंडिया टीम जाएंगी चेस करने के लिए तो हो सकता है मेरी टीम में आपको अनुष्का संजीवनी दिख जाए। बैटिंग में बात कर लेंगे, यहाँ पे स्मृति मंधाना, एच समर विक्रमा और यहाँ से मैंने शेफाली वर्मा को लिया हुआ। आप चाहो तो समर विक्रमा की जगह पर नीलाक्षी डिसिल्वा को भी ट्राई कर सकते हो। इंडिया वुमेन पहले बल्लेबाजी करती है तो हो सकता है मेरी टीम में आप हरलीन दियोल को भी देख पाओ।
ऑलराउंडर से मैंने अटापटू को लिया हुआ है, दीप्ति शर्मा, हरमनप्रीत कौर और पूजा वस्त्रवकर को मैं फिर से बैक कर रहा हूँ अपनी टीम में। आप चाहो तो इनके जगह पे कविशा दिलहारी या फिर किसी और को भी ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग में बात करें तो मैंने यहाँ पे औसादी रणसंघ, इनोका रणवीरा और अपनी टीम में गायकवाड़ को लेने को सोच रहा हूँ। यहाँ पे मेरे पास फिलहाल क्रेडिट इशू आ रहे हैं, तो यहाँ पे मैंने क्या किया हुआ है, चमारी अटापटू को ड्रॉप करके यहाँ से मैंने अपनी टीम में राजेश्वरी गायकवाड़ को लिया हुआ है। अब मेरे पास बचते हैं साढ़े नौ क्रेडिट, तो यहाँ से मैं ले लेता हूँ कविशा दिलहारी को। लेकिन आप लोग ध्यान रखिएगा कि मैं अदर एप्लीकेशन पे अटापटू को ही लेके जाऊंगा, किसके जगह पे, कविशा दिलहारी के जगह पे। और मैं Dream11 पे बहुत कम इन्वेस्टमेंट भी करने वाला हूँ, इस बात का आप लोग ध्यान में लेकर चलिएगा। अदर एप्लीकेशन पे बस आपको इसी टीम में एक चेंजेस कर लेना है, कविशा दिलहारी के जगह पे आप अटापटू को लेके चल जाइएगा। कैप्टन वीसी को लेके बात करें तो कंप्लीट टॉस के अकॉर्डिंग हम कैप्टन वीसी का डिसीजन लेंगे। अगर इंडिया टीम चेस करने जाएंगी तो ये दोनों भी अच्छी खासी कैप्टन वीसी की पिक बन जाएंगी। अगर इंडिया टीम की पहले बल्लेबाजी आती है तो ये चार आपके लिए अच्छी खासी पिक बन सकती है। प्लस अगर इंडिया टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो आप ओसादी रणसिंह, इनुका रणवीरा और यहाँ पे दिख जाएंगे चमारी अटापटू, इन तीनों को भी कैप्टन वीसी दे सकते हो। फिलहाल मैंने अपने स्मॉल लीग की टीम में दीप्ति शर्मा को कैप्टनसी दिया हुआ है, वीसी मैंने दिया हुआ है राजेश्वरी गायकवाड़ को। मैं फिर से गायकवाड़ को एज ए वीसी बैक कर रहा हूँ, देखते हैं क्या होता है। बाकी कुबेरा का ड्यू और क्विंटो पिक्स, साथ में इलेवन चैलेंजर्स का बाई सेल मल्टीवेगर पिक्स, मैं सब कुछ आपको टेलीग्राम पे देने का कोशिश करूंगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।